Good morning children. I welcome you all in beta English class. We were to chapter Trouble in Bohemia जिसमें में कि हमने पढ़ा कि Bohemia का जो किंग होता है वो एक अमेरिकन एक्ट्रेस आयरीन एडलर से ही प्यार करता था, ठीक है। लेकिन वो शाही जो है ब्लड की नहीं थी, रॉयल फैमिली से बिलोंग नहीं करती थी, राजा महाराजाओं के परिवार से नहीं थी, तो इसलिए उसके ऊपर दबाव था उसको छोड़ने का। तो वो जो है उसको छोड़कर एक पड़ोसी देश की राजकुमारी से शादी करने जा रहा होता है, ठीक है, क्योंकि उसका पहला जो एक कर्तव्य था, जो पहले उसकी ड्यूटी थी अपने देशवासियों के लिए थी, ठीक है। उस समय तो जब वो प्यार करता था तो राजा था, रा, सॉरी राजकुमार था, ठीक है, उसके बाद में वो राजा बना था। फिर अब जो है आयरीन एडलर जो अमेरिकन एक्ट्रेस होती है उसके पास में कुछ फोटोग्राफ और लेटर्स होते हैं उसके राजा के, ठीक है, किंग के। अब ये जो है वो उसे वापस लेना चाहता था, हालाँकि उसने काफ़ी कोशिश भी करी उससे वापस लेने की, लेकिन वो जो है सुंदर होने के साथ साथ में बहुत इंटेलिजेंट भी थी। <coughs> इस काम के लिए वो जो है शर्लक होम्स नाम के जो जासूस होते हैं, डिटेक्टिव जो होते हैं, उनको हायर करता है, ठीक है। अब शर्लक होम्स जो है सारी जानकारी राजा से ले लेते हैं, ठीक है। पहले तो वो कहते हैं वो पैसों के लिए ऐसा कर रही है, बोले कि नहीं वो ऐसी नहीं है, वो तो मेरे से प्यार करती है, केवल वो चाहती है कि मैं किसी और से शादी ना करूँ। तो बोलते हैं कोई बात नहीं, हम सारे लेटर्स को गलत साबित कर देंगे। तब जो किंग है वो बताता है कि नहीं, उनको हम गलत साबित नहीं कर सकते क्योंकि वो हमारे मेरे खुद के प्राइवेट पेपर पर मेरी खुद की हैंड राइटिंग में लिखे हुए हैं और उसके पास मेरी फोटोग्राफ भी है। तो बोलते हैं कि कोई बात नहीं, हम ये साबित कर देंगे, पेपर चोरी हो गए, तुम्हारी हैंड राइटिंग कॉपी कर ली गई और तुम्हारी फोटोग्राफ तो कोई भी खरीद सकता है। तब वो किंग बताता है कि नहीं, उस फोटोग्राफ में हम दोनों साथ हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में अब सारी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद में शर्लक होम्स जो है अपने काम पर लग जाते हैं और इस काम में उनकी हेल्प करते हैं उनके फ्रेंड सॉरी वॉटसन, ठीक है। अब जो है वो सबसे पहले एक कैब ड्राइवर, एक टैक्सी ड्राइवर का भेष बदलते हैं, ठीक है, और पूरा दिन उसके जितने भी टैक्सी ड्राइवर्स होते हैं, ठीक है, उसके आयरीन एडलर के घर के चारों तरफ जो है घूम फिर के बताते हैं, उससे जितनी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते थे लोगों से उनकी इन्फॉर्मेशन लेते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं और उन्हें पता लगता है कि आज शाम को पाँच बजे ही जो है एडलर की शादी हो गई है नॉर्दन नॉट गॉडफ्रे नाम के आदमी से, गॉडफ्रे नॉर्टन, जो कि उनके पहले वकील थे, ठीक है। अब वो कहते हैं कि मुझे नहीं पता वॉटसन, उनके आयरीन एडलर की शादी करने से ये मामला ज़्यादा आसान हो गया है, ज़्यादा पेचीदा हो गया कि क्या पता उनका कोई जो उनका वकील पति है उसे कोई फ़ायदे वाली बात लग जाए, इसलिए हमें जल्दी से जल्दी वो फोटोग्राफ लेना होगा, ठीक है। अब ये सारी बातें जब वो वॉटसन को बता रहे थे तभी एक यंग आदमी, एक यंग नौजवान आया, ठीक है, लंबा सा ओवरकोट पहने हुए और गुड नाइट शर्लक होम्स कहकर बोल जो है उन्हें गुड नाइट बोलकर जाता है। अब शर्लक होम्स काफ़ी सरप्राइज्ड हो जाते हैं कि उन्हें इस भेष में किसने पहचान लिया, ठीक है। यहाँ तक हो गया था बेटा पेज नंबर पे पेज नंबर फोर्टी थ्री ठीक है, यह second paragraph. Anyway the next day five o'clock in the afternoon Holmes was disguised as a priest. अब जो है अगले दिन शाम को पाँच बजे जो है शर्लक होम्स ने डिस्गाइज का मतलब भेष बदलना, भेष बदला एक प्रीस्ट का, एक पादरी धर्मगुरु का। Was walking in front of Irene Adler's home when Mrs Adler arrived from her daily ride in the park. और जो है मिसेस एडलर के घर के सामने घूम रहे थे जब मिस एडलर जो है अपनी डेली जो पार्क में घूम कर आती थी, तो वो पार्क में घूम कर आई तो वो जो है उनके घर के सामने घूम रहे थे प्रीस्ट बनकर। As he stepped out of her cab Holmes pretended to faint. जैसे ही आयरीन गाड़ी से उतरी, होम्स ने प्रेटेंड का मतलब दिखावा करना, बेहोश हो, बेहोश होने का दिखावा करा। Several people came to help him. कई लोग शर्लक होम्स की मदद करने के लिए आए। And Miss Adler finally told them to carry him into her living room. अब मिस एडलर भी वहाँ पर आई। मिस एडलर ने सब लोगों को कहा कि वो इस, इनको शर्लक होम्स को उनके लिविंग रूम में, बैठक में लेकर जाए। As Holmes had directed I stood waiting during all this time in the garden. जैसे कि होम्स ने मेरे को डायरेक्ट करा था, निर्देश दिया था, मैं पूरे टाइम गार्डन में बैठा रहा। ये आई कौन है यहाँ पर? वॉटसन। कि मैं पूरे टाइम गार्डन में बैठा रहा। Just outside the living room window, जो लिविंग रूम की जो विंडो थी, बैठक की जो खिड़की थी, उसके बाहर। And a signal from Holmes inside I threw some lighted pieces of paper into the room through the window. और जैसे ही होम्स ने मेरे को सिग्नल दिया, मैंने कुछ पेपर जलाकर खिड़की में से कमरे में जो है फेंक दिए। There was a cry of fire fire, तभी चीखने की आवाज़ आई, आग आग, from one of the servants. किसी नौकर से चीखने की आवाज़ आई, आग आग। एंड I then disappeared, मैं फिर वहाँ से गायब हो गया। Several hours later Holmes arrived home. इस घटना के कई घंटों बाद में होम्स घर पर आए। क्वाइट प्लीज विथ हिमसेल्फ, अपने आप से थोड़े खुश थे। And with the satisfactory way everything had turned out, और सब कुछ बड़े संतुष्टिजनक तरीके से हुआ, इससे वो काफ़ी खुश थे। आया बेटा समझ में कि उन्होंने जो है प्रीस्ट का भेष बदल दिया, ठीक है, और आयरीन के घर के आगे घूमने लगे। जैसे ही आयरीन आई पार्क में से, बेहोश होने का नाटक करा, ठीक है, और फिर आयरीन ने जो उनको बेहोश देखकर बोला कि भाई इस आदमी को मेरे कमरे में लेकर आओ। और जैसे कि वॉटसन उनके फ्रेंड को उन्होंने कहा था, ठीक है, सिग्नल दिया, तो वॉटसन ने खिड़की में से बैठक के अंदर कुछ जले हुए जो है कागज़ जला के फेंक दिए, तो सब लोग आग आग चिल्लाने लगे। It is an old trick Watson, he said. अब घर आने के बाद में होम्स बताते हैं कि वॉटसन ये बहुत पुरानी ट्रिक है, but it work just as I expected, लेकिन जैसा कि मैंने उम्मीद करी थी इस पूरी योजना ने काम करा। When someone cried fire Irene Adler ran almost automatically. जब कोई चिल्लाया आग आग, तो आयरीन जो है अचानक से एकदम से जो है दौड़ी। To get the one thing of greatest importance in the house, उस चीज़ को लेने के लिए जो घर में सबसे इम्पोर्टेंट थी, the photograph, और वो थी फोटोग्राफ। कि भाई इनका ये जो है बेटा प्लान था कि भाई आग लगेगी तो सबसे पहले इंसान उसी चीज़ को बचाएगा जो उस, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। तो आयरीन ने भी ऐसा ही करा, वो भागी फोटोग्राफ बचाने के लिए। It is hidden in a secret place in one of the walls. किसी जो है, किसी एक दीवार पर सीक्रेट प्लेस पर वो छुपाई हुई थी photograph. She did not remove the photograph because when she saw that fire was only a matter of a few burning papers she stopped. लेकिन उसने वो फोटोग्राफ वहाँ से हटाई नहीं, क्योंकि जब उसे पता लग गया कि आग कुछ पेपर्स तक ही सीमित है तो वो रुक गई। But she did all that was necessary to show me exactly where the photograph is hidden. लेकिन उसने वो सब कुछ किया जिससे कि मुझे पता लग जाए कि असलियत में फोटोग्राफ कहाँ पर छुपाई हुई थी। Tomorrow we shall go there with the king and with several policeman and get the photograph. कल हम जो है उसके घर पर जाएँगे, आयरीन के घर पर, ठीक है, और वहाँ से वो फोटोग्राफ ले लेंगे, कुछ पुलिसमैन वगैरह को भी साथ लेके जाएँगे। The next day however when Holmes went to Miss Adler house he had one of the greatest shocks of his long career. अब अगले दिन शर्लक होम्स जब मिस एडलर के घर पर जाते हैं तो उसे अपने इतने लंबे करियर का सबसे बड़ा शौक लगा। There was no one at home, घर पर कोई नहीं था। And Miss Adler and all her servants had apparently gone away. वास्तव में मिस एडलर और उसके सारे नौकर वहाँ से जा चुके थे। Holmes went at once to the secret place in the wall. Holmes जो है, जो सीक्रेट प्लेस थी दीवार पर जहाँ फोटोग्राफ थी, वहाँ पर वो गए। The photograph was there, photograph वहीं पर थी। But there was the message with it, लेकिन फोटोग्राफ के साथ में एक संदेश भी था जिस पे लिखा हुआ था, dear Sherlock Holmes, I had been told that the king would probably go to you for help in getting the photograph. कि मुझे बताया गया था कि राजा जो है शायद से आपके पास जाएगा फोटोग्राफ लेने के लिए, आपके पास ही जाएगा मदद लेने के लिए। Thus I was expecting you every day, इसलिए मैं हर रोज़ आपकी उम्मीद कर रही थी। First I recognized your disguise as a cab driver. सबसे पहले तो मैं आपने जो भेष बदला था कैब ड्राइवर का, मैंने आपको पहचान लिया था। And then followed you to your apartment, फिर मैं आपके पीछे पीछे आपके घर तक आई। Just to make sure it was you, केवल इस बात को देखने के लिए आप, आप ही थे। I was I was young man who passed in the street and spoke you. मैं ही वो नौजवान आदमी थी जो कि स्ट्रीट में आपके पास से गुजरी थी और आपसे बात करी थी। Don't forget that I am too an artist, ये मत भूलो कि मैं भी एक कलाकार हूँ। Yesterday I also recognise your little trick of getting entrance to my house. कल भी मैंने आपकी उस छोटी सी ट्रिक को पहचान लिया था मेरे घर में अंदर घुसने की। And forcing me to show you where the photograph was hidden, और मुझे फोर्स कर रहे थे आप कि वो मैं आपको वो जगह बताऊँ जहाँ वो फोटोग्राफ छुपाई हुई थी। But it is not important now, लेकिन अब मेरे लिए ये फोटोग्राफ इंपॉर्टेंट नहीं है। The photograph is here for you, यहाँ पर आपके लिए ये फोटोग्राफ है। I am married now to a man much better than the king, अब मेरी शादी हो चुकी है एक ऐसे आदमी से जो राजा से कहीं अच्छा है। And we have gone away together हम यहाँ से जा चुके हैं। My husband loves me deeply मेरे हस्बैंड मुझे गहराई से प्यार करते हैं। And I am in love with him और मैं भी उनसे। Clearly I have no need of the photograph any longer अब मुझे उस फोटोग्राफ की कोई ज़रूरत नहीं है। आए बेटा चैप्टर समझ में कि किस तरीके से जो है उन्होंने दोनों जो उन्होंने भेष बदला था कैब ड्राइवर का और एज अ प्रीस्ट जो आयरीन एडलर ने दोनों भेष में जो है उसको पहचान लिया था। ठीक है बेटा, ये आपका चैप्टर फिनिश हो चुका है और ये इसके जो है टेक्सचुअल क्वेश्चंस हैं, ये आप लोग जो है वो कर लेना। ठीक है बेटा।